आगे बढ़ते हैं और खबरों वाले stocks अब आपके सामने रखने का वक्त आ गया है और पूरी डिटेल लेकर मेरे सहयोगी अरमान इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में जुड़ चुके हैं। अरमान, गुड मॉर्निंग। कल बहुत सारी कंपनीज के नंबर्स आए हैं, फटाफट बताइए कैसे रहे?
सबसे पहले एक्सिस बैंक जिसके मिक्स्ड नतीजे आए हैं। अगर आप एनआईआई देखेंगे तो लगभग 16.7 परसेंट बढ़ी है, मुनाफा लगभग 54 परसेंट बढ़ा है, जीएनपीए घटकर आया है 3.17 परसेंट से लेकर 2.8 परसेंट टू पॉइंट एट परसेंट पर, और निम्स देखेंगे तो वो लगभग 3.4 परसेंट से थोड़े बढ़कर 3.5 परसेंट आए हैं। वहीं अगर आप अंबुजा सीमेंट की बात करेंगे तो अनुमान से बेहतर नतीजे आए हैं, जिसमें आय जो है वो लगभग साढ़े आठ परसेंट बढ़ी है, एबिटा है डाउन 19.1 परसेंट का है जो 790 करोड़ पर आया है, जो हमारा अनुमान था वो 709 करोड़ का था। वहीं मार्जिन भी 27 परसेंट से घटकर 20.1 परसेंट आए हैं, जैसा कि अनुमान था कि घटना ही है। मुनाफा जो है, मुनाफा भी लगभग 25 परसेंट घट के आया है। वहीं आप इंडिया मार्ट इंटरमेश की बात करें तो नतीजे वीक आए हैं, आय जो है वो लगभग 7 परसेंट बढ़ी है, हालाँकि जो इबिटा है उस पर 27 परसेंट की गिरावट है और मार्जिन भी 41.6 परसेंट से घटकर 28.5 परसेंट आए हैं। और अगर आप मुनाफे की बात करें तो मुनाफे में भी 18 परसेंट का कट देखा गया है। उसी के साथ साथ कंपनी ने 6250 की प्राइस पे बायबैक को मंजूरी दे दी है और जो मौजूदा मार्केट प्राइस है उसका लगभग 27.6 परसेंट प्रीमियम है और कंपनी 100 करोड़ का बायबैक करेगी। साथ ही श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस के नतीजे अनुमान से बेहतर आए हैं, एनआईआई 19.3 परसेंट बढ़े हैं, मुनाफा है वो भी लगभग 44 परसेंट बढ़ा है, जीएनपीए वो 8.4 परसेंट से घटकर 7.07 परसेंट आए हैं और एयूएम में ग्रोथ हुई है वो लगभग 8.4 परसेंट की हुई है। साथ ही बायोकॉन जिसके मुनाफे के अलावा नतीजे अच्छे हैं, रेवेन्यू जो आय जो है वो लगभग 31 परसेंट बढ़ी है, एबिटा जो है वो लगभग 36 परसेंट बढ़ा है और मार्जिन जो है वो लगभग स्टेबल के आसपास है, 23.7 परसेंट से बढ़कर 24.6 परसेंट आए हैं। वेदांता, वेदांता के नतीजे अच्छे हैं, आय जो है वो 41 परसेंट बढ़ी है, एबिटा जो है वो लगभग 51 परसेंट बढ़ा है, मार्जिन जो है वो 32 परसेंट से बढ़कर 34 परसेंट आए हैं। और अगर मुनाफे की बात करें, हालाँकि मुनाफे में थोड़ा कैट कट देखा गया है, पर अगर आप एडजस्टेड मुनाफा देखेंगे तो वहां पर भी थोड़ा बहुत स्टेबल के नतीजे आसपास हैं। अब अंत में एम्फेसिस, एम्फेसिस के नतीजे अगर आप देखेंगे तो जो हमारा अनुमान था उसी के मुताबिक आते दिखे हैं। आय जो है वो लगभग 5 परसेंट बढ़ी है, डॉलर रेवेन्यू भी लगभग 4 परसेंट बढ़ा है, इबिट जो है वो लगभग 6 परसेंट बढ़ा है और अगर आप मुनाफे की बात करें तो मुनाफा लगभग 10 परसेंट बढ़ा है।
ओके, पॉइंट टेकन। अरमान, अब जरा बताइए कि आज ट्रिगर्स कौन से हैं जिन पर नजर रखनी है एंड खबरों के दम पर कहां एक्शन रहेगा?
सबसे पहले नतीजों में निफ्टी के IndusInd bank, Maruti Suzuki, UltraTech cement, Wipro के नतीजे हैं। एफ एंड ओ में Can Fin Homes, L and T finance holding, Tata chemicals, SBI cards के नतीजे हैं। साथ ही साथ एलआईसी की प्रेस कॉन्फ्रेंस है आईपीओ से रिलेटेड ही साढ़े बारह बजे और इंडिया का आज भारत का फिस्कल डेफिसिट का मार्च का डेटा आएगा और चेंज इन प्राइस बैंड है एक जो फ्रॉम 5 परसेंट टू 20 परसेंट बढ़ाया गया है वो हरिओम पाइप्स में है। अब आईपीओ अपडेट, कैंपस एक्टिवेयर का कैंपस एक्टिव वेयर का जो आईपीओ है वो बंद हो चुका है और कुल आईपीओ जो बढ़ा है वो 51.75 टाइम्स बढ़ा है। वही क्यूआईबी में अगर देखेंगे तो आप 152 टाइम्स, एनआईआई 22 टाइम्स, अगर रिटेल देखेंगे तो 7.7 टाइम्स भरकर बंद हुआ है। रेनबो चिल्ड्रंस मेडिकेयर जिसका आईपीओ आज का आखिरी दिन है, दूसरे दिन तक आईपीओ 0.55x बढ़ा है, थोड़ा सुस्त रिस्पांस मिला है। क्यूआईबी में 0.1, 0.1 है, एनआईआई में 0.6 है और अगर रिटेल देखेंगे तो 0.8 टाइम्स है। साथ ही एफ एंड ओ stocks पर ध्यान रखिए, एफ एंड ओ stocks और शॉर्ट टर्म मार्जिन उनके लिए भी अब एप्लीकेबल हो जाएगा। ये नया नोटिस आया है जिसमें एफ एंड ओ stocks पर भी अब जो शॉर्ट टर्म एएसएम में जो कैश में लगता था वो इन पर भी लागू होगा और शॉर्ट टर्म एएसएम वाले स्टॉक पर 50 से 30, 50 से 100% तक अतिरिक्त मार्जिन लगेगा और ये 2 मई से ये बदलाव लागू होंगे। ध्यान रखिएगा TVS Motors, Hero Moto, Bajaj Auto पे जिसमें इलेक्ट्रिक टू व्हीलर में बढ़ती आग की घटनाओं पर सरकार सख्त हो गई है। सरकार ने नई ईवी टू व्हीलर की लॉन्चिंग पर रोक लगा दी है। ईवी कंपनियां मौजूदा मॉडल्स, हालांकि जो है, जो मौजूदा मॉडल्स है वो बेच सकती है। Tata Motors, इसमें ध्यान रखिएगा जिसमें इस साल बयान आया है कि अस्सी हजार से ज्यादा इलेक्ट-, इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाने का कंपनी का लक्ष्य है। टाटा पावर जिसमें न-, नरेडको से एमओयू कर दिया, करार हो चुका है और इसमें पूरे महाराष्ट्र में लगभग 5000 ईवी चार्जिंग स्टेशन लगाने का ये करार है। Cyient पर ध्यान रखिएगा जिसमें सिंगापुर की कंपनी ग्रीड कंसल्टिंग का कंपनी ने अधिग्रहण, कंपनी अधिग्रहण करेगी और ये इंटरप्राइज वैल्यू लगभग दो सौ चौरासी करोड़ के आसपास पे इंटरप्राइज वैल्यू पे अधिग्रहण होने वाला है और ये अधिग्रहण पच्चीस, पंद्रह मई तक कंप्लीट हो जाएगा। अंत में एक बल्क डील है जिसमें चेन्नई पेट्रो जो हमारा नाक स्टॉक भी रह चुका है, जिसमें डॉली खन्ना ने लगभग 10 लाख शेयर्स 263 के भाव पर खरीदे हैं।
ओके, चलिए Armaan, thank you so much हमारे साथ जुड़ने के लिए, बताने के लिए कि आज खबरों के दम पर कहां कहां रहेगा एक्शन और हमारे दर्शकों को कहां कमाई का मौका मिलेगा।